नमस्कार दोस्तों, मैं kuldeep saluja। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि कोरोना के दौरान जो मौतें हो रही हैं उनका घर के वास्तु से क्या रिश्ता है। मेरे अनुभव में आया है कि जिन घरों में कोरोना के दौरान मौतें हुई उनके घरों में विशेष प्रकार के वास्तु दोष थे। देखिए, होनी तो हर घर में होती है, उम्र से तो सबकी मृत्यु होगी, हर घर में होगी, पर ऐसी मृत्यु जिसकी उम्मीद ना हो, जैसे इस बार बच्चे, जवान, बूढ़े, ऐसे लोग भी जिन्हें किसी पर कोई बीमारी नहीं थी, ऐसे जवान बच्चे, उनकी भी इस कोरोना दौरान मौत हुई। उन्हें समय पे कारण कुछ भी रहा हो कि उन्हें ऑक्सीजन नहीं मिली, उन, उन्हें दवाइयाँ नहीं मिली, वो हॉस्पिटलाइज नहीं हो पाए, पर जिन घरों में दोष थे उन घरों में मौतें हुई। और एक बात और है कि घर में जब किसी का वास्तु दोष होगा तो सबकी मौत तो होगी नहीं, उस घर में जिसका भाग्य कमज़ोर होता है उसकी मौत होती है। और ऐसा भी नहीं है कि जिनके घरों में वास्तु दोष नहीं है वो बीमार नहीं पड़े, बीमार तो सभी पड़े, महामारी है, बीमार सब पड़े, पर उन्हें समय पे ऑक्सीजन मिल गई, दवाइयाँ मिल गई, हॉस्पिटलाइज हो पाए, कुल मिलाकर वो स्वस्थ होकर घर वापस आ गए। आज मैं आपको बताऊंगा उन वास्तु दोषों के बारे में, उन जो फ्लैट्स के अंदर होते हैं, फ्लैट के वास्तु दोष जिनके कारण लोगों की फ्लैट्स में मृत्यु हुई है। देखिए, जिस प्रकार एक इंडिपेंडेंट हाउस होता है जो ज़मीन पर बना होता है, उसमें सड़क सार्वजनिक होती है, हम पड़ोस के घर में जाते हैं तो सड़क से होके जाते हैं। पर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में जहाँ फ्लैट्स होते हैं, कहीं सौ सौ दो दो सौ फ्लैट्स होते हैं और बीस बीस पच्चीस तीस मंजिला बिल्डिंगें होती हैं, तो उसमें क्या होता है कि जो लिफ्ट और जो कॉरिडोर होता है वो सार्वजनिक सड़क की तरह व्यवहार करता है। तो आपको उसमें देखना है केवल अब वो फ्लैट जिसके बारे में आप विश्लेषण कर रहे हैं वास्तु का। तो मान लीजिए एक फ्लैट है ये और इसका विश्लेषण करना है, तो मृत्यु उसी घर में होती है जिस घर में दो दोष होते हैं, वो मकान हो, इंडिपेंडेंट हाउस हो या फ्लैट हो। अब वो होता है एक दोष southwest corner पे और दूसरा होता है ईशान कोण पे। तो southwest corner के दोष क्या होते हैं? वो होते हैं कि यहाँ तो दरवाज़ा आ जाए यहाँ साउथ में और घर पूरा इधर बना हो, या दरवाज़ा इधर आ जाए और घर पूरा इधर बना हो, या यहाँ पर जो है लिफ्ट हो बाहर की तरफ, या इधर जो है ये हिस्सा आगे बढ़ जाए, या ये हिस्सा आगे बढ़ जाए, या ये तिरछा होके आगे बढ़ जाए, या इधर से तिरछा होके आगे बढ़ जाए। आजकल जो फ्लैट्स बन रहे हैं वो क्लाइमेटोलॉजी के हिसाब से कि कोई तीन चार टॉयलेट बाथरूम बनाने होते हैं, उनको हवा पानी रोशनी देने के लिए कुछ आगे कर दिया, कुछ पीछे कर दिया, और फिर कहीं डक्ट बना दी रोशनी के लिए, तो कहीं डक्ट आ जाती है तो उसका एक गड्ढा बन जाता है। तो इस प्रकार लिफ्ट का गड्ढा या इसका बढ़ाव या यूँ यूँ बढ़ाव हो या यूँ बढ़ाव, ये सब वास्तु दोष है। इसी प्रकार इधर की ओर ईशान कोण में भी ये किसी प्रकार से कट हो जाए कि ये बालकनी यहाँ बढ़ गई और ये हिस्सा कट गया, या इधर बालकनी हो गई और इधर का हिस्सा कट गया, या ये मकान फ्लैट न्यू हो गया तिरछा, या इसके अब बाहर जो एक बालकनी गोलाई से दे दी तो ये हिस्सा गोलाई से बालकनी तो ये हिस्सा कट गया, दब गया, ये हिस्सा बढ़ गया, या इधर से बालकनी गोलाई से दे दी ऐसी, या इधर एक बालकनी दे दी तो ये कट गया, या इधर ऐसा ला के ऐसा कोई बना दिया कमरा, या ऐसा ला के ऐसा कमरा दे, तो ये कोना कटना, ईशान कोण का कटना बहुत महत्वपूर्ण वास्तु दोष होता है। एक दोष तो ये होता है कि इस तरीके से कटाव आ जाए, या ये किसी प्रकार से ऊंचा हो जाए कि यहाँ टॉयलेट हो, टॉयलेट होना गलत होता है, पर टॉयलेट हो और वो साथ में ऊंचा भी हो, यानी उसका कमोड लग गया, इंडियन कमोड, तो उससे एक फीट ऊंचा हो गया। अच्छा, कट पे एक बात और है, कई बार मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में यहाँ पर कॉलम आ जाता बहुत बड़ा, उस कॉलम वो आपके घर का पार्ट बन जाता कॉलम, तो वो कॉलम भी इसका कट माना जाएगा वास्तु में, तो ये एक महत्वपूर्ण वास्तु दोष होता है। तो जिनको घरों में सिर्फ ये दोष है, ये वाला दोष नहीं है, उन घरों में बीमार पड़े, बीमार पड़ने वो लोग अल्टीमेटली भले बहुत ज़्यादा बीमार पड़े पर स्वस्थ होकर घर आ गए, पर जिनके घर में ये दोष था साथ में, उनमें से किसी लोगों की मृत्यु हुई है। दोस्तों, एक बात और आती है कि मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में सब फ्लैट लगभग एक जैसे होते हैं, पर पर्टिकुलर पाँचवीं मंजिल में बाय the वे की मौत हुई, पर छठी सातवीं आठवीं में नहीं हुई, बाकी मंजिलों में नहीं हुई। होता क्या है कि जब मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स होती हैं उसमें एक तो फ्लोर वाइज कई बार डिज़ाइन बदल जाता है कि फ्लोर का ऐसा फ्रंट एलिवेशन है कि उसके आगे कहीं ये कोना कट गया या कोई कोना बढ़ गया, ऐसा कुछ हो जाता है। या दूसरी बात ये होती है कि ये लोग आपको यहाँ पर जो है फ्लावर बेड देते हैं। अब कुछ लोग फ्लावर बेड को अपने साथ अपने घर में मिला लेते हैं, बाहर जाली लगा देते हैं और इधर की चीज़ तोड़ के और इसको अंदर मिला लेते हैं। और यहाँ जैसे यहाँ पर है तो कोई पैसेज है या दरवाज़ा है थोड़ा आगे तक निकला हुआ है तो दरवाज़ा उठा के यहाँ लगा दिया, यहाँ की जगह उठा के यहाँ लगा दिया। इस प्रकार से अंदर फर्नीचर में कोई परिवर्तन कर लेते हैं। कई बार दो फ्लैट लेके अंदर से जोड़ लेते हैं, या कोई कोई जो उठा के अपना किचन इधर से इधर कर लेता है, तो जो अंदर परिवर्तन होते हैं या बाहर परिवर्तन होते हैं तो उनसे कई बार दोष हो जाता है। उस घर में तो दोष हो गया, बाकी घरों में नहीं हुआ। तो कहने का यह है कि ये सब कारण बनते हैं, जिस पर कारण यही रहेगा कि इंडिपेंडेंट हाउस हो या फ्लैट, दोष इन दो कॉर्नर पर रहेंगे, southwest corner नैऋत्य कोण, north east corner ईशान कोण। इन दो जगह दोष होने पर ही मृत्यु होती है और एक जगह दोष होगा तो मृत्यु नहीं होगी, ये तय बात है। दोस्तों, मैं आपको अगले वीडियो बताऊंगा कि जो ये दोष होते हैं उनका निवारण कैसे करना है और उसकी सलाह आपको दूंगा। धन्यवाद।